नरेंद्र सिंह तोमर, ये नाम आप लोगों ने काफ़ी चर्चा में सुना होगा। और हमारे देश में जब किसान आंदोलन चल रहा था उस समय आप देखेंगे कि नरेंद्र सिंह तोमर काफ़ी चर्चा में बने हुए थे, क्योंकि आप देखेंगे हमारे कृषि मंत्री हैं, समझ रहे हैं, हमारे वर्तमान के कृषि मंत्री हैं। तो आज हम लोग नरेंद्र सिंह तोमर के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे, आखिर ये कहाँ से चुनकर आते हैं, इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है। और ऐसा माना जाता है कि इनके पिता भी किसान ही थे। और आपको बता दूं कि ये कई पदों पर भी रह चुके हैं, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे। आपकी स्क्रीन पर नरेंद्र सिंह तोमर दिख भी रहे होंगे आपको, क्या हो रहे होंगे, देख भी रहे होंगे आप लोग नरेंद्र सिंह तोमर को। ये है नरेंद्र सिंह तोमर, ठीक है। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो नरेंद्र सिंह तोमर इनका नाम है और इनका जन्म होता है 12 जून उन्नीस सौ सत्तावन को मुरैना मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश को आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, आप लोग नदियों का मायका भी कहते हैं, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी कहते हैं। तो इनका ये इसी राज्य में जन्म होता है। फिर आप देखेंगे कि इनके पिता की बात करें तो मुंशी सिंह तोमर इनके पिता और शारदा देवी तोमर इनकी माता। और जीवन साथी यानी कि पत्नी की बात करें तो किरण तोमर इनकी पत्नी है। इनके दो पुत्र हैं और एक पुत्री है और पढ़े लिखे भी हैं, स्नातक किए हुए हैं। यानी कि आप देखते हैं कि आप लोग बारहवीं करते हैं, उसके बाद स्नातक करते हैं, डिग्री करते हैं, तो ये डिग्री भी किए हुए हैं। और आप सभी जानते हैं कि राजनीतिक हैं, राजनेता हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी रहे हैं। और राजनीतिक पार्टी इनकी भारतीय जनता पार्टी है, जिसे आप लोग बीजेपी के नाम से भी जानते हैं। अगर हम लोग इनके राजनीतिक जीवन की अगर बात करें नरेंद्र सिंह तोमर के, तो आप देखेंगे कि 1980 में भाजपा की युवा इकाई भारतीय जनता युवा मोर्चा के शहर अध्यक्ष के पद से अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत करते हैं। तो याद नहीं कि कहने का मतलब है कि राजनीतिक पारी 1980 में ये शुरू करते हैं। इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ सतासी तक वो पार्षद रहते हैं और उन्नीस सौ अंठानवे से सन 2008 तक विधायक रहते हैं। फिर आप देखेंगे 2003 से 2007 तक प्रदेश की भाजपा सरकार में मंत्री रहते हैं। कहाँ की बात करें, हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की। और इसके बाद उन्होंने प्रदेश यानी कि मध्य प्रदेश भाजपा का अध्यक्ष बनाया जाता है उन्हें। इसके बाद पंद्रह मई, पंद्रह जनवरी 2009 में निर्विरोध राज्यसभा सदस्य बनते हैं। और राज्यसभा सदस्य की आप सभी जानते हैं कि इसके सदस्य बनने के लिए आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए और इसका चुनाव डायरेक्ट जन किसके द्वारा होता है, विधायकों के द्वारा होता है, जनता के द्वारा नहीं होता है। लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है।
बाद में वे पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री बनते हैं और राज्यसभा सांसद के बाद वो तोमर 2009 में मुरैना लोकसभा सीट से सांसद बनते हैं। और लोकसभा सीट कहने का मतलब है कि लोकसभा सदस्य बनते हैं। और आप देखेंगे कि इसमें आपका डायरेक्ट जनता के द्वारा चुनाव होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप भी वोट डालने जाते होंगे। और लोकसभा सदस्य का अगर आपको चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए कम से कम। इसके बाद 2014 में वो ग्वालियर लोकसभा सीट से सांसद बनते हैं और केंद्र सरकार में कैबिनेट स्तर के मंत्री बनाए जाते हैं, क्योंकि आप देखिए 2014 में बीजेपी को सत्ता मिलती है केंद्र में। फिर आप देखेंगे उन्होंने कैबिनेट मंत्री के तौर पर खनन, इस्पात, श्रम, रोजगार और ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज जैसे मंत्रालयों का दायित्व भी संभाला था। फिर 2019 में लोकसभा चुनाव में उन्हें मुरैना स्थानांतरित कर दिया जाता है और यहाँ तोमर ने एक दशमलव तेरह लाख मतों के अंतर से विजय हासिल की थी और कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री बनाए गए हैं। और अभी वर्तमान में बात करें अगर हम लोग तो ये कृषि किसान कल्याण मंत्री हैं। और आपको एक और बात बता देता हूँ, अभी तक का इनका राजनीतिक सफर यही है, एक सामान्य जानकारी है, ओवरव्यू है। और आगे क्या होता है, किस तरह से इनकी सरकार चलती है, किस तरह से ये जीतते रहते हैं, क्या इनका राजनीतिक भविष्य रहता है, इसके लिए सबसे अच्छी बात है कि एक न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहा करिएगा। इससे क्या रहता है, आपके राज्य की, देश दुनिया की खबरें आपको मालूम चलती रहती हैं। और भी किसी के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, अगर आपकी दिलचस्पी है किसी में तो उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।